दोस्तों, आज के इस video में जानेंगे Microsoft Teams के बारे में। Microsoft Teams एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे कम्युनिकेशन एंड कोलैबोरेशन साथ में कर सकते हैं। इसके साथ यहां पे आपको वीडियो मीटिंग, चैट और फाइल स्टोरेज, फाइल शेयरिंग जैसे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। खासकर ये बिजनेस मॉड्यूल के लिए बनाया गया था, लेकिन अब इसे एजुकेशनल पर्पस के लिए भी यूज़ किया जाता है। इस video में हम जानेंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कैसे यूज़ करें और इसमें क्या-क्या Features हैं। सबसे पहले आपको Microsoft Teams प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इसे डाउनलोड कर लेने के बाद आपको सिंपल ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जिसे आपको स्किप कर देना है। इसे स्किप करने के बाद यहाँ पे आपको अगर न्यू आईडी बनाना है तो साइन अप और फ्री करेंगे, या फिर आपका कोई एजुकेशनल या फिर कोई एकेडमिक है तो आपको वहाँ पे प्रोवाइड किया गया है जो भी आईडी, उसको यहाँ पे आप फिल करेंगे। उस आईडी को फिल कर लेने के बाद आप सिंपल से साइन इन पे क्लिक करेंगे और एकेडमिक के द्वारा जो भी पासवर्ड दिए गए हैं उस पासवर्ड को यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद जो पासवर्ड दिए गए हैं उसे करेंट पासवर्ड के ज़रिए पे यूज़ करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे न्यू पासवर्ड को चूज़ कर लेना है। ध्यान रखिए पासवर्ड स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, जिसमें स्पेशल कैरेक्टर, नंबर और अल्फ़ाबेट भी होने चाहिए, 8 डिजिट से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आपको यहाँ पे पासवर्ड चूज़ करने में दिक्कत आ रही है तो आप यहाँ पे ट्रबल शूटिंग डिटेल्स के साथ लिंक कॉपी करके यहाँ से भी आप पासवर्ड को नया चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपल से नेक्स्ट कर लेने हैं। इस तरीके का आपको इंटरफेस दिखेगा, गो इट पे क्लिक करेंगे। ये रहा आपका मेन स्क्रीन यानी कि होम स्क्रीन। यहाँ पे आपको कई सारे बटन्स नीचे में देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे आपका होम बटन हो गया, यहाँ पे आपको न्यूज़ फीड शो कर रहे होंगे, जो भी आपका एकेडमिक है, जो आपका टीचर फैकल्टी के द्वारा जो भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा वहाँ पे शो करेंगे। इसके साथ आपको फीड में जो भी नया स्टेटस या फिर जो भी अपकमिंग जो भी मैसेजेस है जो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। उसके साथ हम सेटिंग की तरफ चलते हैं। यहाँ से आप चार्ट थीम को अप्लाई कर सकते हैं। सेटिंग में जाके देखिए इस तरीके का हम डार्क थीम कर दिए। इसके बाद हम वापस रिवर्ट कर लेते हैं। यहाँ से आप सिंपल से यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। उसके बाद यूजेस में आपको बता दूं तो नोटिफिकेशन में आप नोटिफिकेशन पैनल से यहाँ पे जो भी आपका मीटिंग है यहाँ से आप अरेंज कर सकते हैं। डेस्कटॉप मोड करना है तो डेस्कटॉप मोड में कर सकते हैं। इसके बाद कॉन्फ़िगरेशन नोटिफिकेशन चेक करना है, अनम्यूट म्यूट करना है तो यहाँ से आप चेंजेस कर सकते हैं। इसके बाद प्रोफाइल में बढ़ते हैं तो प्रोफाइल पिक्चर यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। सिंपल सा जैसा कि आपको व्हाट्सएप पे देखने को मिलता है। उसके साथ यहाँ पे आपको ईमेल आईडी भी शो करेंगे। उसके बाद हम चलते हैं मैसेज की तरफ। मैसेज की तरफ यहाँ पे रीड रिसिप्ट्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आप अलाउ कर सकते हैं। इसे रीलंच बार बार करना होगा जब भी आप कोई सेटिंग को चेंज करते हैं तब।
उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है ऐसा असाइनमेंट इंटरफेस। यहाँ पे जो भी आपको असाइनमेंट या फिर क्लास के द्वारा जो भी रूटीन दिया गया है वो यहाँ पे शो करेगा। यहाँ से कोई भी क्लास आप सर्च कर सकते हैं। कैलेंडर में यहाँ पे आप कोई रूटीन सेट कर सकते हैं। अपॉइंटमेंट की तरह भी इसे आप यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई इवेंट लगा सकते हैं, कोई भी टास्क हो यहाँ से। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हैं लोकेशन के साथ, टाइटल के साथ, और किसी पार्टिसिपेंट को यहाँ पे यूज़ करना है उसे आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बता दूं यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस है, कॉल है, फाइल है, कैमरा है, ऑर्गेनाइजेशन है, विकी है, यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस है। यहाँ पे चलिए हम आपको एक एग्जांपल की तौर पर दिखा दे रहे हैं फाइल को सिलेक्ट करके। यहाँ से आप किसी भी फाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं अपने जो भी आपका जो फाइल मैनेजर है वहाँ से। उसके बाद आपके सामने अनदर ऑप्शन है यहाँ पे नेविगेशन का। यहाँ से आप नेविगेशन अरेंजिंग भी कर सकते हैं, जो भी आपका जो ऑप्शंस है ऊपर नीचे जहाँ मन वहाँ कर सकते हैं। एडिट का पैनल आपको यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद हम एडिट पैनल से बाहर निकलते हैं तो आपको यहाँ चैट स्क्रीन है, यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो आप किसी भी कंटेंट कॉन्टैक्ट लिस्ट में जो भी है उससे आप बात कर सकते हैं। अलग-अलग तरह के कंटेंट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे पोस्ट है, जो भी आपका फैकल्टी वगैरह जो पोस्ट करते हैं वहाँ पे शो करेंगे। सो, काफ़ी लाइट यहाँ पे इंटरफेस है, बहुत ही ईजी है, इजी टू यूज़, आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ से आप अपना कोई स्टेटस वगैरह यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। चलिए अगर प्रोफाइल पिक की बात करूँ तो आप अपना प्रोफाइल भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सिंपली चलिए प्रोफाइल पे विजिट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे एडिट इमेज पे जाएंगे और गैलरी से हमारा जो भी फ़ोटोज़ वगैरह है उसे हम सिलेक्ट करके यहाँ से कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में आपको एक एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएगा जो कि है फिल्टर का। इसमें आपको कई सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसे कि unread message, mentions, replies, following apps, like reactions और मिस कॉल वगैरह यहाँ पे शो करेगा। उसके साथ आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स भी यहाँ से देख सकते हैं। सो, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो का लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।